नमस्कार मित्र, आज फिर मैं आपसे मुखातिब हूँ। अपने सूबे के लिए बहुत दुखद दिन है। नक्सलियों के मुठभेड़ में हमारे दो जवान शहीद हो गए। हम उनके प्रति श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं और उनके परिजनों को ढांढस बंधाते हैं कि इस दुख की घड़ी में पूरा सूबा ही नहीं पूरा देश आपके साथ है और आपका जो लाल है वो राज्य की सुरक्षा में, मानव की सुरक्षा में, मानव हित में अपनी जान को गंवा दिया है। निश्चित रूप से उन्होंने अदम्य साहस और बहादुरी का काम किया है। आप सभी जानते हैं कि जमीन लॉन्ड्रिंग के मामले में हेमंत सोरेन साहब के साथ पूछताछ ईडी की लगातार जारी है और कई दिनों के सम्मन के बाद ईडी के समक्ष हेमंत सोरेन साहब प्रस्तुत हुए और दोबारा प्रस्तुत होने के बाद ईडी ने उसको अपनी हिरासत में ले ली है। जो मामला है जमीन की वो बड़गाई प्रखंड की है, जहां के सीओ तत्कालीन मनोज कुमार थे और जिनके आदेश पे उस समय जो उपनिरीक्षक थे भानु प्रताप प्रसाद साहब, जो ईडी के रडार में है, और उन्होंने जमीन को रिपोर्ट तैयार की थी और उस जमीन की नापी उस समय के अमीन जो ससेंद्र महतो थे उन्होंने किया था। ईडी ने ससेंद्र महतो को भी और जो उपनिरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद है राजस्व विभाग के, उन दोनों को भी पूछताछ के लिए अपने संग रखा है और ये संभावना व्यक्त की जा रही है कि हेमंत सोरेन के समक्ष उन दोनों को बिठा करके ये पूछताछ की जाने वाली है। लेकिन आज जो सबसे उल्लेखनीय बात आई वो ये आई कि हेमंत सोरेन के जो एक सहयोगी हैं, आर्किटेक्ट हैं विनोद कुमार सिंह, जो परिचय के मोहताज नहीं है, पहले ईडी ने उसको भी अपनी हिरासत में रखा है और जमीन घोटाले में, जमीन के मामले में विनोद सिंह भी ईडी के रडार में है। लेकिन आज ईडी ने जिस बात की चर्चा करी, अगर वो बात सही है, अगर वो बात सत्य है, तो मैं समझता हूं कि ये बहुत दुखद है। ईडी ने जो चर्चा की है वो व्हाट्सएप चैट की चर्चा की है और वो व्हाट्सएप चैट हेमंत सोरेन और विनोद सिंह जो आर्किटेक्ट हैं, वो जो उनके करीबी हैं, उनके बीच का व्हाट्सएप चैट है। अगर वो व्हाट्सएप चैट सही है तो ईडी के अनुसार उस चैट में न सिर्फ जमीन की बातें हुई है दोनों में, बल्कि ट्रांसफर पोस्टिंग की भी बातें हुई है, सरकारी रिकॉर्ड साझा करने की भी बात हुई है और बहुत सारे स्टूडेंट्स के, बहुत सारे परीक्षार्थी के एडमिट कार्ड भी विनोद सिंह के यहाँ पाए गए हैं, ये भी ईडी कह रही है। जो एएनआई की रिपोर्ट है उसके अनुसार एएनआई ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ईडी की हिरासत के दौरान झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन से उसके करीबी सहयोगी विनोद सिंह के साथ व्हाट्सएप पर उनकी चैट का सामना कराया गया, जो बेहद आपत्तिजनक है और इसमें कई संपत्तियों का विवरण शामिल है। इस चैट में न केवल कई संपत्तियों के संबंध में गोपनीय जानकारियों का आदान प्रदान शामिल है, बल्कि ट्रांसफर पोस्टिंग, सरकारी रिकॉर्ड साझा करने आदि से संबंधित अन्य आपत्तिजनक जानकारी भी शामिल है, जिसमें से बड़ी मात्रा में धन उत्पन्न और लेन देन किया गया ऐसा प्रतीत होता है। इसके अलावा विनोद सिंह ने अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल होने वाले छात्रों के कई एडमिट कार्ड को अपने कब्जे में लेने और साझा करने आदि के संबंध में कई अन्य लोगों के साथ व्हाट्सएप चैट भी शामिल है। यदि ऐसा है और यदि ये बातें सत्य है जो ईडी ने कोर्ट को साझा किया है, तो मैं समझता हूं कि राज्य के लिए बहुत दुखद बात है। और मैं तो एक सूबे के एक नागरिक के रूप में मैं देखता रहता हूं कि जो भी सरकारें आई वो भले बातें खतियान की बातें अबुआ राज की बातें आदिवासी और बैकवर्ड और मूलवासी की, लेकिन उन्होंने जो लाभ पहुंचाया, उन्होंने जिसको जगह दी, उन्होंने जिसको तरजीह दी, उसको झारखंडी अस्मिता, झारखंडी परंपरा, झारखंडी लोकहित से कोई माने मतलब नहीं रहा। ऐसे लोगों को सरकारों ने तरजीह दिया है। अभी आप देख लें, विद्यालयों में जो पुस्तक और पेंसिलें बांटने की जो बातें हैं वो बिहार का एक व्यक्ति देख रहा है, जिस व्यक्ति ने 1932 के खतियान की बातें की चर्चा हमेशा झारखंड में करी, उसी व्यक्ति के द्वारा बिहार के एक व्यक्ति को इन सप्लाई का काम दिया गया और साथ ही शराब दुकानों के लाइसेंस भी दिए गए। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि या तो आप झारखंडी बातें मत ना करें, आप 1932 और खतियान की बातें ना करें, आप जनरल बात करें कि मैं सभी के लिए हूं, ये सरकार सभी के लिए है, ये सरकार झारखंड और बिहार और यूपी के फेरे में नहीं रहता, ये झारखंडियों को विशेष दर्जा देने और झारखंडियों के हित लाभ की बात नहीं करता है, ये सभी जो योग्य हैं उसकी बात करता है। या तो आप ये बात करें, और जब आप झारखंडी अस्मिता और झारखंडी परंपरा और झारखंडियों को हित की बात करते हैं और उससे वोट की आशा आप करते हैं, तो आपको महत्वपूर्ण स्थानों पे, आपको महत्वपूर्ण संवेदकों के रूप में झारखंडियों को आगे बढ़ाने का कार्य करना चाहिए, न सिर्फ बातें करनी चाहिए। अभी जो विनोद सिंह के मामला आया या और कई सिंह और कई कितने लोग हैं, तो मैं समझता हूं कि ऐसे लोग इस सूबे के लिए, हमारे झारखंड के लिए एक टिड्डी दल के रूप में काम कर रहे हैं जो पूरी फसल को चट कर जाना चाहता है। और मैं समझता हूं कि अगर ये चीजें सही है तो ईडी को अपनी कठोर कार्रवाई करनी चाहिए, चाहे वो जो हो, उसमें चाहे सामने मैं हूं, चाहे हेमंत सोरेन हो, चाहे बाबूलाल जी हो, चाहे रघुवर दास हो। लेकिन ईडी की जो कार्रवाई होती है, मैं बार बार ये कहता हूं कि यदि ईडी के रडार में आप हैं, ईडी आप पे आरोप पत्र तय करने वाला है, आरोप पत्र तय कर दिया है, और आपने यदि भाजपा का दामन थाम लिया है या एनडीए का दामन आपने थाम लिया है, तो आपके सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। ये बड़ी दुखद बात है। ईडी को जनता का विश्वास जीतने के लिए, संस्था को जनता का विश्वास जीतने के लिए, मैं समझता हूं कि राजनीति और पार्टी और व्यक्ति से परे हट करके एक जो इंसाफ की बात होती है, जो एक सही कार्रवाई की बात होती है, बगैर किसी का चेहरा देखे, बगैर किसी से प्रभावित हुए, वैसा कार्य ईडी को करना चाहिए। मैं ईडी के कार्यों का स्वागत करता हूं और मैं बार बार कहता हूं, हालांकि मेरे बहुत सारे मित्र कहते हैं कि ईडी की कार्रवाई एक तरफा है, मैं भी मानता हूं एक तरफा है, लेकिन मैं ये सवाल जरूर उठाता हूं कि चलिए ईडी एक तरफा कार्रवाई ही कर रहा है, लेकिन कर तो रहा है, कुछ तो दोषी चंगुल में आ रहे हैं, कुछ तो भ्रष्टाचारी चंगुल में आ रहे हैं। दूसरी सरकारें जो है वो अपनी एजेंसियों से भाजपा के जो भ्रष्टाचारी लोग हैं उस पर कार्रवाई क्यों नहीं करती? आखिर राज्य सरकार के पास भी तो एजेंसियां रहती है, चाहे एसीबी हो, चाहे सीआईडी हो, चाहे उसके पुलिस महकमे हो, चाहे उसकी और सारी एजेंसियां या एजेंसी आप बना लो, तो आप भाजपा के नेताओं को क्यों बख्श देते हैं? मुझे लगता है इसका एक सही कारण है कि आप अपने कार्यों में ही इतने उलझे रहते हैं, आप अपने बचाव में ही इतने उलझे रहते हैं कि आपको दूसरे पे कार्य और दूसरे पे कार्रवाई करने की जेहन में ख्याल भी नहीं आता है। तो चलिए, मैं फिर से उन दोनों जवानों को जिसने झारखंड की अस्मिता और हम झारखंडियों की रक्षा करते करते अपने प्राणों को त्याग दिया, बड़े बड़े नेता उसके पक्ष में और उसके घरानों के पक्ष में बड़े बड़े बोल बोलेंगे, लेकिन उसकी शहादत की सच्ची श्रद्धांजलि तब होगी जब आप झारखंड अस्मिता पे खड़े रहेंगे, सिर्फ बात नहीं करेंगे, जब आप भ्रष्टाचारियों पे नकेल कसेंगे, जब आप खुद भ्रष्टाचारी नहीं बनेंगे। आखिर उस दोनों जवानों को क्या था, उसने क्यों सूबे की रक्षा करने के लिए अपने प्राणों को त्याग दिया, और आप बड़े पदों में बैठ करके भ्रष्टाचार में लिप्त रहते हैं। तो मैं समझता हूं कि ये बड़ी पाप का कार्य है, ये पुण्य का कार्य नहीं है, और इसका खामियाजा कभी ना कभी आपको भुगतना पड़ेगा, चाहे आप जो कोई हो। तो मैं आदरणीय चंपई सोरेन साहब से निवेदन करूंगा कि चलिए, अब तक जो झारखंड चला सो चला, आपसे बहुत उम्मीदें हैं राज्य सूबे की जनता को। आप एक ईमानदार छवि के नेता हैं, आप जुझारू व्यक्तित्व रखते हैं और आप झारखंडी अस्मिता में पले बड़े हैं, इसके दर्द को आप समझते हैं। तो आपको अब अपने सूबे का आबो हवा बदलना चाहिए। एक एक भ्रष्टाचारी पे नकेल कसनी चाहिए। एक एक भ्रष्टाचारी को, चाहे वो राजनेता हो, चाहे वो पदाधिकारी हो, चाहे वो कर्मी हो, उसे बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए, तभी इस सूबे का भला माननीय हो पाएगा। नहीं तो योजनाएं बहुत सारी आ सकती हैं, योजनाएं बहुत अच्छी अच्छी लाने के बावजूद अगर वो जमीन पर नहीं उतरती है भ्रष्ट पदाधिकारियों, भ्रष्ट कर्मियों की वजह से, तो फिर उस योजनाओं का फलाफल क्या है। इसलिए आदरणीय चंपई सोरेन से हमारा निवेदन होगा कि झारखंड बड़ी लालसा से आपको देखता है, झारखंड के लोग बड़े होप आपसे रखता है और लगता है कि झारखंड का अब नया बिहान जो वास्तविक में बहुत पहले होना चाहिए था, वो आपके नेतृत्व में होने वाला है। आप कृपया करके भ्रष्टाचारियों पे नकेल अवश्य ही कसे, चाहे वो आपकी अपनी पार्टी के हों, चाहे वो दूसरी पार्टी के हों, चाहे वो कोई पदाधिकारी हो, चाहे वो कितने भी प्रभावशाली व्यक्ति हों। चलिए, आज इतनी देर तक आपने मुझे सुना, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं। आपके दिन शुभ हो, आपकी रातें सुहानी हो और हम सभी ये आशा करते हैं कि झारखंड का नया सवेरा एक नई उम्मीद के साथ आएगा और हम झारखंडी युवाओं को कुछ दे पाएंगे, ऐसा लगता है। ऐसा सूबे की सरकार से हमारी उम्मीद है, ऐसा चंपई सोरेन की सरकार से हमें उम्मीद है। नमस्कार, धन्यवाद आप सभी का, बहुत बहुत जोहार, thank you.